दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप quick point, organisation special day, daily news of the day, PYQs cover कर सकते हैं। और आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर सर्च करें aman sir wifistudy, so that आपको शाम को सात बजे का सेशन मिल सके और बाकी सभी क्लासेस की PDF आप ले सकें। चलिए आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज बहुत इंपॉर्टेंट डे है, 15 October global hand washing day. देखिए डेफिनेटली पहली बात तो ये इंपॉर्टेंट है कि जो ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे 15 अक्टूबर को किसके द्वारा स्थापना की गई थी, ग्लोबल हैंड वॉशिंग पार्टनरशिप के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। Definitely it's very important to promote कि हमें अपने हैंड वॉश करने चाहिए, क्योंकि क्रिटिकल टाइम्स ऐसे जैसे कोरोना के समय काल में सबसे जो सेफ्टी मेजर था सबसे पहला ये हैंड वॉश ही था, तो ये इम्पोर्टेंट है। और ये ध्यान रखिए कि 2008 में पहली बार जो है ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे जो है ऑब्जर्व किया गया था, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है 2008 का। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन आज आप सभी के सामने, आईएमएफ के द्वारा हाल फिलहाल में जीडीपी वैल्यूज जो है दी गई है। अब पूछा गया है कि इंडिया की जो जीडीपी वैल्यू 20 21 22 की जो है वो कितनी बताई गई आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा, तो 9.5%। देखिए आईएमएफ ने यहाँ पर बहुत सारे जो देश हैं उनकी वैल्यू बताई है और इवन ग्लोबली भी पूरा बताया है, तो पूरा डिटेल देख लेते हैं हर एक का। सबसे पहले इंडिया की 9.5% 21-22 की है और मे भी उसके बाद पूछा जाए कि फाइनेंशियल ईयर 23 का क्या है, तो ये आईएमएफ साथ के साथ बताता है 8.5, ठीक है। उन्होंने अपनी latest world economic outlook report दी है उसमें, तो ये रिपोर्ट का ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है कि आईएमएफ के द्वारा दी जाती है। दूसरा इन्होंने ऑल ओवर द ग्लोब जो है पूरा ग्लोबल जीडीपी वैल्यू भी बताया है, वो है 5.9% इस बार का और 4.9% जो है नेक्स्ट का, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है। इवन यूएसए का भी इन्होंने इनके द्वारा बताया गया, यूएसए का अभी का जो 6% है और जो नेक्स्ट है वो 5.2% और चाइना का भी अभी का 8% जो नेक्स्ट है वो 5.6% है। तो ये चार पांच इंपॉर्टेंट जो ये नंबर्स हैं इनको आप याद रखिएगा, क्वेश्चन 100% आता है आईएमएफ के प्रोजेक्शंस के ऊपर। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल फिलहाल में Lal Bahadur Shastri national award for excellence 2021 किसे दिया गया, तो डॉक्टर रणदीप गुलेरिया जो है इनको दिया गया है। ये बहुत फेमस और प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। कैसे प्रसिद्ध हैं? क्योंकि ये एम्स के डायरेक्टर हैं, All India Institute of Medical Science के डायरेक्टर हैं, पहली इंपॉर्टेंट चीज, और एक एमिनेंट, ठीक है, डॉक्टर हैं। और इनको ये जो अवार्ड इस बार दिया गया है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है श्री वेंकैया नायडू जी के द्वारा दिया गया है। ये इस बार का twenty second Lal Bahadur Shastri national award for excellence था जो दिया गया इनको, डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को दिया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये सवाल भी आ सकता है कि ये जो पूरा अवार्ड है लाल बहादुर शास्त्री अवार्ड कौन से वर्ष में स्थापित किया गया, 1999 में Lal Bahadur Shastri institute of management Delhi के द्वारा जो है इसे स्थापित किया गया और उसके बाद से ये दिया जा रहा है। और ये ऐसा नहीं कि सिर्फ डॉक्टर्स को मिलता है, ये किसी business leader, management practitioner, public administrator, educator, even educator को मिल सकता है। तो ये अवार्ड का कैश प्राइस भी पूछा जा सकता है, तो फाइव लाख जो इसका कैश प्राइस है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चलिए देखिए, बहुत महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में केंद्र सरकार यानी कि union home ministry representative centre के, ठीक है, और गोरख जो गोरखा रिप्रेजेंटेटिव हैं और कौन सी स्टेट के बीच में ट्राई टॉक्स हुई हैं, तो डेफिनेटली पहला तो सेंटर, दूसरा गोरखा रिप्रेजेंटेटिव और दूसरा जो स्टेट है वो है वेस्ट बंगाल। अब इधर इशू क्या है, इशू को समझते हैं। देखिए वेस्ट बंगाल का नदर्न पोर्शन जो है ना, जो नदर्न बंगाल है, ठीक है, वहाँ पे कुछ कम्युनिटीज़ हैं और कह सकते हैं हम गोरखा रिप्रेजेंटेटिव्स जैसे जो दार्जिलिंग हिल्स, तराई और दुआर्स रीजन के हैं, वो चाहते हैं कि एक नया जो है स्टेटहुड मिलना चाहिए उन्हें, ठीक है, अलग से स्टेट मिलनी चाहिए। तो ये इशू रिजॉल्व करने के लिए ये पूरा ट्राई पार्टी मीटिंग हुई है जिसमें सेंटर है, वेस्ट बंगाल की सरकार है और ये गोरखा रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। अब इधर जो रिप्रेजेंट टॉक है ये चेयर की गई किसके द्वारा, होम मिनिस्टर अमित शाह के द्वारा। अब इसका ना सेकंड राउंड ऑफ टॉक भी होने वाला है, वो सेकंड राउंड ऑफ टॉक जो है वो नवंबर में होने वाला है, इसी साल होगा नवंबर में। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इस समय पूरा इस चीज़ पे एफर्ट कर रही है कि स्टेटहुड ना बनाना पड़ा अलग से, ठीक है, और उसी में जो है एक तरीके से रेजोल्यूशन हो जाए किसी तरीके का। जैसे और भी बहुत सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है जहाँ पे, ठीक है, डिमांड है स्टेटहुड की, तो ऐसी चीज़ें रिजोल्व करना ज़रूरी है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में इंडेक्स आया renewable energy country attractiveness index, किस एंटी के द्वारा जो है ये पब्लिश किया जाता है, तो ये अर्नस्ट एंड यंग जो है ई वाई के द्वारा पब्लिश किया जाता है। महत्वपूर्ण सवाल है। देखिए पहली इंपॉर्टेंट चीज, इसमें इंडिया की रैंकिंग थर्ड रही, ठीक है, इंडिया की रैंकिंग थर्ड रही कि इंडिया जो है रिन्यूएबल एनर्जी कंट्री अट्रैक्टिवनेस में थर्ड नंबर पे आता है। कितने देशों में, थोड़ा सा ये कट डाउन हो गया, कोई दिक्कत नहीं, मैं बता देता हूँ। चालीस ग्लोबल मार्केट कंट्रीज हैं जिनको, ठीक है, इसमें एनालाइज किया जाता है, ठीक है, ई एन वाई के द्वारा, ठीक है। और ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो इस बार का इंडेक्स आया था ये कौन सा इंडेक्स था, ये फिफ्टी एट्थ इंडेक्स था। और इसमें जैसे इंडिया का रैंक थर्ड है तो अमेरिका पहले नंबर पे है, मेनलैंड चाइना दूसरे नंबर पे है और इंडिया तीसरे नंबर पे है। डेफिनेटली इस पूरे इंडेक्स में बहुत सारी चीज़ों को मेजर किया जाता है, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी एक क्लीन एनर्जी वैसे एक है, तो उस पर फोकस करना ज़रूरी है पूरे कंट्री के लिए। चलिए देखिए important question, government of India ने हाल फिलहाल में पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड को कौन सा स्टेटस दिया है? तो इन्होंने इसे महारत्ना स्टेटस दिया है। देखिए पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन जो है, पहली बात स्टेट ओन्ड ये जो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन है इससे इसको बेनिफिट बहुत होगा। महारत्ना स्टेटस मिलने से ऑपरेशनल जो है ना और फाइनेंशियल ऑटोनॉमी बढ़ती है, ज़्यादा फायदा होगा। और ये पीएफसी जो है इसकी शुरुआत इनकॉर्पोरेट किया गया था 1986 में एज अ इंडिया का फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है इसे बनाया गया मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर, ठीक है। ऑनरशिप इस पर किसकी है? पावर मिनिस्ट्री की ऑनरशिप है। डेफिनेटली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये लार्जेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी है इंडिया की जो सिर्फ पावर सेक्टर के लिए dedicated only to power sector है, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी सबसे बड़ी यही है, ठीक है। तो अब इसका महारत्ना का स्टेटस और करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है। देखिए हाल फिलहाल में पेट्रोलिंग ऑपरेशन के लिए ऑपरेशन सतर्क लॉन्च किया गया, कहाँ पे? दिल्ली में। देखिए दिल्ली में ये जो पूरा ऑपरेशन सतर्क लॉन्च किया गया है ये इसलिए लॉन्च किया है कि जो क्राइम है उसको रोका जा सके और जो हमारे पुलिस ऑफिसर्स हैं, पुलिसमैन हैं, उनका पब्लिक अपीयरेंस बढ़े, लोगों को ज़्यादा सेफ फील हो इवन, ठीक है। इसके लिए साउथ वेस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने एक पेट्रोलिंग ऑपरेशन किया था जिसमें सीनियर ऑफिशियल्स, वुमेन ऑफिसर्स जो हैं उन्होंने बाय फुट जो है पेट्रोलिंग करी थी, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर जो वसंत कुंज का जो लोकेशन है वहाँ पे 200 पुलिस पर्सनल ने 12 पुलिस स्टेशन से, ठीक है, ये पूरा फोर्सिंग करा है, जिसका बस एम ये है कि न्यूसेंस क्रिएटर्स को रोका जाए, ठीक है, और लोगों के अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो, ठीक है। और वैसे भी फेस्टिवल आ रहा है तो उस समय आने वाले फेस्टिवल्स के लिए ज़रूरी है पेट्रोलिंग और ज़्यादा दिल्ली में होना। इंटरनेशनल ई वेस्ट डे जो है ग्लोबली ऑब्जर्व किया जाता है किस दिन? 14 अक्टूबर को। महत्वपूर्ण सवाल बेटा ध्यान रखिएगा, आज आपकी जो ना मैराथन क्लासेस स्टार्ट होने वाली है दोपहर 2 बजे से wifistudy पे। अगर आप फुल सीरीज में पढ़ना चाहते हैं तो आप जीके का हर एक कंटेंट पढ़ सकते हैं। दोपहर 2 बजे wifistudy पे टेलीग्राम चैनल पे आपको लिंक मिल जाएगा साथ के साथ। देखिए क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल ई वेस्ट डे जो है 14 तारीख को ऑब्जर्व किया था अक्टूबर में। अब देखिए ई वेस्ट हमें वर्ल्ड थ्रू आउट द वर्ल्ड हमें इसको रिसाइकल करना, रिकवरी और इस सब पे फोकस करना चाहिए डेफिनेटली। अब ये इंटरनेशनल ई वेस्ट डे जो है ये 2018 से मनाया जा रहा है, 2018 से मनाया तो इस हिसाब से ये जो एडिशन है ये लेटेस्ट ही एडिशन है, one of the latest edition में से हम इसे काउंट कर सकते हैं। तो ये फोर्थ एडिशन काउंट होगा इस बारी 2021 का, जिसमें 40 कंट्री जो है मेंबर कंट्रीज हैं। अब ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा किया जाता है? डब्ल्यू ट्रिपल ई फोरम है, यूरोपियन एसोसिएशन है जो कि ई वेस्ट मैनेजमेंट पे काम करती है, तो उनके द्वारा किया जाता है। इस बार का थीम भी जान लीजिए, इंपॉर्टेंट है, consumer is the key to circular economy, कि जो कंज्यूमर है वो सर्कुलर इकोनॉमी में एक की की तरह काम करेगा और मेन पॉइंट जो है ये रहेगा। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन।
हाल फिलहाल में एक एनिमल स्पीसीज जो है जिसका नाम, जिसको हम डॉल कहते हैं, डॉलू कहते हैं, इस ये करंट अफेयर में रहा, इसका दूसरा नाम क्या है? ये कौन सा एनिमल स्पीसीज जिसको हम डॉलू कहते हैं? आंसर इस क्वेश्चन है एशियाटिक वाइल्ड डॉग। ये इंडिया में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। आपने इमेज मैंने इसलिए लगाई है कि आपको पता भी चले, ठीक है। अब ये जो है रिसेंटली न्यूज़ में किस लिए आया है, क्योंकि ये ना कुछ पर्टिकुलर तहसील्स हैं इंडिया की भी, अगर मैं एग्जांपल के तौर पे बात करूँ, कुछ हैबिटेट है जहाँ पर ये, ठीक है, पाया जाता है। तो इस पर सरकार भी हमारी फोकस कर रही है, इंडिया जो है सपोर्ट करता है इसका, ठीक है, लार्जेस्ट नंबर, और इसको की पॉपुलेशन की कैटेगरी में डाला गया है, जो तीन लैंडस्केप में पाया जाता है, वेस्टर्न घाट, सेंट्रल इंडिया और नॉर्थ ईस्ट इंडिया, मतलब हर जगह ही पाया जाता है, ठीक है। It's a wild Asiatic wild dog type. अब सवाल ये पूछा जा सकता है, ठीक है, ये आईयूसीएन कैटेगरी में किस में है, तो एंडेंजर्ड है। दूसरा, ठीक है, ये सेंट्रल साउथ ईस्ट एशिया इन सब में भी पाया जाता है, अगर वर्ल्ड वाइड देखा है तो नेटिव ये यहाँ का है, ठीक है। It's one of the highly social animal, जो कि किसी क्लैश के बिना जो है जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे पाया जा सकता है। देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर ये 1972 का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन है, उसमें शेड्यूल सेकंड में है। कहने का मतलब एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन है इस एनिमल के लिए, अगर कुछ भी नुकसान इसे पहुँचाया तो वो हाईएस्ट पेनल्टीज में, ठीक है, काउंट होगा, ठीक है, पेनल्टी हाई लगेगी अगर ऐसा करते हैं तो। हाल फिलहाल में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के नए एडवाइज़र चुने गए हैं, नाम है, ठीक है, अमित खारे, बहुत फेमस व्यक्तियों में से एक, फॉर्मर आईबी, ठीक है, information and broadcasting and higher education secretary रह चुके हैं। तो इनको अब दो साल के लिए कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे रखा गया है, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र के रूप में इनका, ठीक है, आईएएस रह इन्होंने ज्वाइन किया था 1985 के बैच में बिहार झारखंड कैडर से। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कौन है प्राइम मिनिस्टर के चीफ एडवाइज़र, तो क्वेश्चन आ सकता है इस पर। आज का क्विक पॉइंट देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के नए सेक्रेटरी, ठीक है, एम रविचंद्रन, पहला question important. World first automatic driverless train कहाँ पे? जर्मनी में। और यंगेस्ट प्लेयर वर्ल्ड में जिन्होंने स्कोर किया है ओडीआई सेंचुरी में, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो एमी हंटर हैं youngest player in the world to score an ODI century, तो सेंचुरी बनाई है तो एमी हंटर ने। मैंने कल आपसे एक सवाल पूछा था दोस्तों, ये सब सवाल जो मैं आपको पूछ रहा हूँ ना ये पी वाई क्यूज है और इसका पूरा डिटेल फॉर्म में मैं आज दोपहर दो बजे जो wifistudy पे सीरीज कराने वाला हूँ उसमें होगा बेनिफिट। आगे अब ये क्लासेस डेली देखिए, जैसे ये क्वेश्चन कराया था कि नाइनटीन सेवेंटी सेवनटीन फिफ्टी सेवन में कौन सी बैटल हुई थी जिससे ये कंफर्म हो गया था कि ब्रिटिशर्स पॉलिटिकल पावर बन चुके हैं इंडिया की। तो एस टी प्रोडक्शन और बाकी सभी के द्वारा आंसर सही दिया गया। प्लासी बैटल प्लासी हुई थी, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और बाकी उसके अलावा बाकी का डिटेल भी जरूर देखिए। आज का क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, कोलेरू लेक जो है कौन सी स्टेट में लोकेटेड है, 2017 का SSC सीएचएसएल का क्वेश्चन है।
और बाकी स्टेट्स में जो जो लेक पॉसिबली आपको पता है ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स पे। और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, इसी में आपको दोपहर दो बजे आज जो है कंप्लीट जो है मैराथन्स मिलने वाली, छः छः घंटे की भी मैराथन आपको इसमें आज मिलेंगी दोपहर दो बजे से, ठीक है। आप Unacademy कॉम्बैक का हिस्सा बन सकते हैं। सत्रह तारीख को बारह बजे होने वाला है। रेफर कोड लाइव अमन यूज़ करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, ठीक है। और बेनिफिट आपको बहुत ज़्यादा है इसका। आप फ्री क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy की, जो आपको टेन ए एम पे मिलती है। लिंक मैं आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, तो आप ये ज़रूर एक्सेस करिएगा Unacademy की फ्री क्लासेस और ज्वाइन करिएगा। मेरा प्रोफाइल फॉलो कर सकते हैं आप अमनदीप। और मैं कोर्स जो प्रोवाइड कराता हूँ, जैसे नए बैचेस अभी लाइव हुए तो ssc सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। देखिए ssc सब्सक्रिप्शन लेने के लिए पहले तो आप इधर गोल सिलेक्ट करते हैं ना, तो इधर रेफर कोड लाइव अमन ज़रूर लगाएं। और इसका लिंक मैंने डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है, सो that आपके लिए ईजी हो जाए कि आपकी कॉस्ट कम पड़े, ठीक है। आसानी से आप क्या कर सकते हैं, refer code live Aman use करके इस फीस को कम करके ये फीस ले सकते हैं, जो कि सबसे कम फीस है। टू नाइन्टी थ्री में जो है आपको सभी सब्जेक्ट्स, सारे टीचर्स, सब कुछ अवेलेबल होने वाला है मंथली बेसिस पे। तो आपको बेनिफिट है। Refer code live Aman use करिए, प्लस कोर्सेज में जुड़िए, ठीक है। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.